हेलो स्टुडेंट्स, आज हम स्टार्ट करने वाले हैं हमारा जो लेटेस्ट एक्जैम था PCS का 2021 का उसको हम यहां डिसकुशन उसकी स्टार्ट करते हैं और यह हमारा लास्ट प्रिवियस यह पेपर है स्टुडेंट राइट और पेपर की खास बात बतादू मैं सबसे पहले उसको डिसकस करने से पहले इसकी कुछ खास बाते देखिए स्टुडेंट आप सी एर वन सेकेंट हैं जी सबसे पहले तो जो 2020 में पेपर हुआ हमारा ठीक है उस वो प्रिवियस यह पेपर से कैसे डिफरेंट था यह देखिए सबसे पहले स्टुडेंट फैक्ट्स as compared to other papers facts less थे, कम थे ठीक है more aligned towards UPSC towards UPSC paper मतलब अपने आपको PCS ने align करने के try किये किसके साथ? UPSC के जो prelims का paper आता है उसके साथ third thing more analytical and concept wise paper conceptual paper right तीसे यो जो इसमें और मैंने खास चीज देखी one, two, three, fourth जो चीज मैंने देखी वो ये student की questions जो थे वो काफी lengthy थे lengthy questions थे जिसकी वज़य से time बहुत ज्यादा लग रहा था right so student इससे हमें दो तीन चीजों का कैस लगता है इससे हम दो तीन चीजे देख सकते हैं पहला first thing PPSC अपने पैटरन जो है उसको वो चेंज कर रहे है पैटरन को वो चेंज कर रहे है difficult level बढ़ता बढ़ेगा जो इस साल पेपर होगा 2024 के अंदर it will be more difficult it will be going more difficult अभी जब हम PCS करेंगे PYQ करेंगे आपको मेरी हर एक बात जो है उस पे यकीन हो जाएगा बिल्कुल एक दम crystal clear आपको clear हो जाएगा कि हाँ जी जो मैं बोल रहे हैं वो बिल्कुल सही बोल रहे हैं ओके यसूर नो ठीके जी हाँ जी तो अब हम start करते हैं यहाँ पे हमारा session तो first question student आपकी screen पे है question पढ़िए student पहला ही question student हमारी पहला ही question हमारा जो है वो current oriented है current affair है आपका almost आपका almost 40% जो paper था 40% जो paper था वो current affair current oriented paper था जो 60% आया था उसमें से भी half question ऐसे थे student जिन में कोई ना कोई statement current oriented थी जैसे कि अपनी UPSC में आती है ठीके जी तो student first question current affair से था और current affair भी कौन से थे international current affairs जो होते है हमारे वो वाले current affairs थे national current affair नहीं है ये बचे international current affair होते है वो वहाँ से question है तो question आपके सामने student question पढ़िए कैता दा World Health Organization has declared Africa wild polio free Africa को अभी उन्होंने polio free declare कर दिया किसने World Health Organization ने WHO कैता था disease is now found only in which of the following countries कौन सी country में अभी भी polio virus है student यहां से question है तो बताव कौन कौन सी country पहला कैता है अफगानिस्तान पाकिस्तान दूसरा अफगानिस्तान किर्गिस्तान उजबेकिस्तान पाकिस्तान और उजबेकिस्तान तो student correct option is first अफगानिस्तान और पाकिस्तान अफगानिस्तान और पाकिस्तान मातर दो ऐसे countries हैं जहां पे अभी भी polio virus जो है वो prevalent है जो अभी भी है तो ये था student हमारा first question right तो second question की तरफ move करते हैं student ठीक है जी तो second question हमारा DNA की उपर था science and technology का question था science and technology का question था बच्चे जो हमारी advanced science है science and technology और उसका भी ये question था student bio technology बायो टेक्नोलोजी का question था student प्लस current अफेर था current oriented question था मैंने कहा ना आप से कि दोनो टाइप के mix questions आई होए थी किसी कोई मतलब जैसे चार statement दी हैं तो एक statement आपकी current अफेर की होगी एक statement आपकी static ही होगी तो इस तरीके से उन्होंने question सेट कर दिया question पढ़िए question क्या है पढ़िए कहता है which of the following statements are correct correct statement उसने पूछे पहली कहता the DNA technology use and application regulation bill 2019 2019 की अंदर आपका क्या आया था regulation bill आया था इसका मतलब ये है कि 2020 में आपका paper हुआ 2019 की उन्होंने current affair पूछी है इसका मतलब एक साल पहले वाली current affair क्या है important है for the regulation of the use of the DNA technology for establishing the identity of certain persons कैता है एक ऐसा बिल लेकर आई है 2019 की अंदर जो regulate करेगा किसको DNA technology की use को कि कहां कहां पर उसको हमें use करनी और किस तरीके से use करनी इसको हम regulate करेंगे second option पढ़िए बचे second में कहता है कहता DNA is made up of 26 pairs of chromosome कहता है जो DNA है वो 26 pairs of chromosomes में बटा हुआ है and provide instructions for building an entire organism and protein third option पर वो बोलता है कहता है DNA is composed of two chain कहता है DNA के अंदर दो chain होती है which coil around each other जो दोनों आपस में क्या होती है coil की होती है मतलब कि एक chain है और वहीं दूसरी chain भी इस तरीके से coil है यह एक double helical model है genetic instructions देता है for the growth third statement में कहता है under the bill DNA profiling is allowed only only in respect of the criminal matter सिर्फ criminal matter में ही आप क्या कर सकते हूँ DNA profiling कर सकते हूँ otherwise आप DNA profiling नहीं कर सकते DNA profiling का other name होता है DNA fingerprinting DNA fingerprinting आप सिर्फ criminal matter में कर सकते हूँ और किसी भी चीज में आप DNA fingerprinting नहीं कर सकते यह आपका question है ठीक है तो इस question को समझने के लिए student आपको सबसे पहले तो थोड़ा basic पता होना चाहिए कि what is DNA, chromosome, gene, DNA fingerprinting क्या चीज़े ठीक है तो see here student तो थोड़ा सा patience रखके बैठी है student मैं आपको काफी चीज़े समझाऊंगी आपको समझना है ठीक है जी तो समझे बच्चे आते हैं चलो जी वो PYQ के answer बताना नहीं है वो तो आप download करके कहीं से देख लो ना ही आपको मेरा ये purpose है कि आपको मैं question पढ़ा दूँ और आप उसको देख लो question तो आप भी पढ़ लोगे बच्चे question पढ़ने में क्या है बात ये है कि उस question से related जो भी basics हैं उसको आप समझो फिर आप उस question को solve करो ताकि आपको पता चले कि हंजी किसी भी question को solve करने के लिए कितनी ज्यादा knowledge की जरूरत है ठीक है ये बात आपको clear है ठीक है जी question समझते है first of all student what is DNA ये समझो आप पहले तो ये ही पता होना जाए कि वह DNA है क्या बिमारी है ये ठीक है तो समझी इस चीज़ को see here student हर एक जो भी हमारी living organism है कोई भी living organism है वो किस से बना हुआ है cell से बना हुआ है ये skin है इसके अंदर कौन trillions of millions of skin cell आपस में जुड़ जुड़के पूरी skin के एक layer बना रखे और हर cell के अंदर student present होता है nucleus ये बात आप सबको आई थिंक सबको पता होगी इसमें होता है nucleus और nucleus में student एक चीज होती है हमारी वो होता है हमारा DNA वो होता है हमारा DNA अब ये DNA है क्या चीज़ ये एक तरीके की student genetic material है what is genetic material तो see your student genetic material का ये मतलब है student की आपने देखा होगा कि आपकी शकल आपके parents से match करती है उनकी शकल उनके parents से match करती है है ना आपके अंदर जितने भी characteristics हैं आपके जो facial expressions हैं वो आपके parents के साथ match करते हैं how is this possible वो जो character है वो आपके तक तक आये कैसे क्या ऐसी चीज थी student जो हूब आपके अंदर copy होगी जैसे मेरी eyes है मेरी eyes मेरी mother जैसी है मेरी mother की eyes है ऐसी बिलकुल तो ये जो मेरी mother की eyes मेरी अंदर copy हो गई how is this possible कैसे हो गई copy बिलकुल as it is वैसे कैसे बन गई मेरी eyes मेरी mother की तरह है फर्क क्यों नहीं आया है ना due to our DNA DNA student एक ऐसी चीज है DNA एक ऐसा material है student जो genetic information को आगे further generation के अंदर वो पास करता है मतलब कि जो हमारा genetic information है उसको वो one generation से दूसरे generation में पास होने में हमें help करता है इसका मतलब जो भी character होगा आपके अंदर जैसे आप exam point of view से important हर चीज आप एक notebook में लिख कर रख रहे हो रख रहे हो ना आपको ये printed form में आप निकलवा सकते हो मेरी हर एक बात को आप copy के उपर note कर रहे होगे तो क्या कर रहे हो student आप आप जो भी information है उसको आप एक code की form में language का एक तरीके का code ही तो है उस code की form में आप उसको क्या कर रहे हो store कर रहे हो उस information को तो बिलकुल वैसे student हमारी body के जितनी भी information है as simple as मैं आपको समझा रहे हूं student please try to understand बस patience रखिए आप थोड़ा सा patience रखना बच्चे जितनी भी आपकी information है आपकी body के अंदर आपकी eyes का color आपके बालो का color आपकी skin का color जो आपकी voice है उसकी tone है ना आपका behavior आपकी खाने पीने की habits आपका natural जो आपका behavior है उन सब की information उस हर एक चीज की information हमारे DNA की उपर store है student DNA की उपर क्या है store है code form में store है किस form में code form में जैसे हम coding की form में लिख लेते हैं हर चीज language के है student code ही तो है A, B, C आप word को जोड के जैसे मेरा नाम गुर्विंदर है तो गुर्विंदर को मैं लिखती कैसे हूँ बोलती हूँ मैं गुर्विंदर लिखती कैसे हो तो बिल्कुल वैसे ही student हमारा क्या है genetic material है DNA है DNA student दो stands है इस तरीके से spiral form में और वो आपस में इस तरीके से जुड़े होई हैं और बीच में stands है जो दोनों stands को क्या करता है यह दोनों spiral हैं उनको आपस में जोड के रखता है और इसी के उपर student हमारे code है जैसे माल लो इतना जो मेरा DNA का part है वो मेरी eyes का color decide करता है इतना part skin coat कर रहा है इतना part जो है वो मेरी you know जो मेरी voice है या जो मेरी height है उसको define कर रहा है सारी information आगे यही information आगे की generation में क्या होगी student copy होगी as it is यह सुर्ण ठीके यह बात इतनी बात समझ आई आई आपको comment box में लिखो यह सुर्ण ठीके अगर इतनी बात समझ में आ गई है तो आगे समझे आपको आगे समझे बच्चे देखे अभी आपको यह बात तो समझ में आगे कि DNA है क्या DNA क्या है ये बात समझ में आगी आपको अब आप समझो Chromosome क्या है ये Chromosome कौन से बला आगी अब Chromosome कुछ नहीं है बच्ची जो हमारा DNA है उसकी length बहुत ज्याद है उसकी length बहुत ज्याद है और वो बिल्कूल ऐसे जैसे आप आपने वो real देखी है real नहीं होती मैं YouTube वाली real नहीं कह रही है ठीक है? idiot वो वाली real नहीं student मैं real की बात कर रही है जो घरों में हम stitching करने के लिए जो हम thread लेते हैं उस real को आप खोल लो सारी को उस real को सारी को खोल लो और अगर आप उसकी length देखो तो यहां से अगर आप चलोगे अगर ऐसे बिल्कुल आप straight line में लेके जाओ उसको तो आप सोचो कितना दूर तक जाएगा उस can't जाएगा या नहीं जाएगा? बिल्कुल जाएगा बट real के उपर उसको spiral कर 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 आप देखो उसका इतना सा इतना सा बन जाते है है ना? या सोर नो? इसके उपर आप spiral कर यहां फिर आप ऐसे पतंग का वो होता है जो धागा होता है पतंग की जो डोर होती है ना? वो देखिए उसके वो आते हैं ठीक है? उसके वो आते हैं ठीक है, धागा आता है, ठीक है, आप देखो धागा कितना लंबा होता है, लेकिन देखो, अगर आप उस सारे को धागे को निकाल लो, ठीक है, तो थोड़ी से जगह ही लेगा, ठीक है, तो बिल्कुल वैसे ही हमारे DNA कुछ इस तरीके का पड़ा होता है, अंदर इस तरीके से divide करना होता है cell division का मतलब कि जब cell को दो parts में divide करना हो आगे further जैसे कहीं पर आपके चोट लग जाते है थोड़े टाइम बाद new skin आ जाती है इसका मतलब new skin cell generate हो गई तो वही चीज़ है तो इस thread, वो जो thread है वो बिल्कुल एक you know well defined structure बना लेता है well defined structure बना लेता है इस तरीके से वही जो DNA एक तरीके से student आपने क्या किया उल्जा हुआ धागा पड़ा हुआ है आपने उसको एक reel की उपर लपेट लिया और उसको एक आपने shape दे दी उसको आपने एक well defined shape दे दी ठीक है जब भी cell को division करना होता है तब आपको इस तरीके का structure दिखाई देगा और ये है DNA तो इसको मैं बोल सकते हूँ condensed form of DNA क्या बोल सकते हूँ student condensed form of DNA अच्छा ऐसा बनता क्यों है so that हमारा जो DNA है वो आगे divide होगा student मतलब की आगे बटेगा जैसे दो घर के बटवारे होते तो क्या होता है आप क्या करते हो equal equal चीज़े बाट देते हो दो कुटोरी इदर दो कुटोरी मेरी दो कुटोरी तेरी दो कुटोरी मेरी दो गिलास तेरे दो गिलास मेरी करते हैं ऐसी बटवारा तो same यह जो chromosome है इसको क्या करते हैं हाफ chromosome इसको दे देते हैं और हाफ chromosome इसको दे देते हैं तो जोनों बें डिवीजन होगी न बट जैसे यह धागा पड़ा हो था अगर मैं इसके division करू बीचो बीच तो हो सकता है student थोड़ा धागा इधर जादा चला जाए थोड़ा इधर कम चला आपको उल्ची वो यह रील पड़ी हो यह मालों आपके पास धागा पड़ा है आपको कहा जाए कि आदा धागा जो है वो आप इसको काटकर दे दो आप कैसे दोगे उसको अगर आप बीचो बीच से तोड़ोगे भी उसको ठीक है तो हो सकता है किसी के पास धागा जादा किसी के बास कम चला जाए तो सेम हमारा dna student जब हम उसको जब उसको cell की जब division होनी होती है उस time पे वो एक proper shape ले लेता है road type shape ले लेता है ठीक है इसके उपर भी इस तरीके से हमारा dna wrap dna इस तरीके से एक form में पड़ा होता है अब क्या होता है equally divide हो जाता है ठीक है दोनों cells के अंदर इसी को हम chromosome कहते हैं and they are only visible during our cell division they are only visible during their cell division ये बात समझ में आई आई आपको yes or no clear है थोड़ा देख लीजे student कोई बात नहीं थोड़ा देख लीजे मैं side में हो जाती हूँ clear आपको ये बात देने ठीक है बच्चे तो ठीक है question को पढ़ते है students ध्यान से बापस से पढ़ते है हाँ जी अब आपको question समझ में आ रहा हो 2019 में वो bill लेकर आई बिल्कुल सई statement है second statement देखे क्या था DNA is made up of 23 pairs of chromosomes नहीं बच्चे हमारे अंदर 23 pairs present होते हैं student chromosomes के जैसे pairs मैंने बना के नहीं दिखाई आपको इस तरीके के इस तरीके के student हमारे पास 23 pairs होते हैं 23 pairs होते हैं student हमारे पास chromosomes के pairs में होंगे student यह अभी मैं थोड़ा ऐसे बना देते हूं चलो थोड़ा ध्यान से बनाते हूं मैं इसको ऐसे नहीं आपको समझ में नहीं आएगा यहाँ पर देखे हमारी जब chromosome जब हमें visible होते हैं तब वो 23 pairs में visible होते हैं मतलब कि आपको इस तरीके के structure आपको 23 structure दिखाई देंगे इस तरीके के आपको 23 pairs दिखाई देंगे ठीक है 23 pairs दिखाई देंगे इसी तरीके के clear आपको तो टोटल क्रोमोसोम कितने होगे pair में 23 है और वैसे कितने होगे 46 होगे यह सुर्ण अगर single single की बात करो तो यह option तो हो गया हमारा गलत next देखते हैं कहता है DNA is composed of two chains which coil हाँ जी बिलकुल DNA जो है वो इस तरीके से दो chain होती है जो coil की बिलकुल सही statement है next देखते हैं कहता है under the bill DNA profiling is only allowed in case of criminal नहीं नहीं बचे ऐसा बिलकुल नहीं हो सकता DNA fingerprinting तो आपको पता ही होगा DNA match जैसे देखो बचे मेरा DNA किसके साथ match करेगा मेरा DNA match करेगा मेरे parents के साथ और मेरे brother sister के साथ yes or no आपका DNA आपके parents के साथ match करेगा और आपके brother sister के साथ yes or no अभी आपका DNA और मेरा DNA match नहीं करेगा right because we both are different different family's से हम belong करते तो DNA match नहीं करेगा but अच्छा मालो किसी का murder हो गया किड्नैपिंग होगे, चलो ठीक है, वो तो क्रिमिनल केसी है, वहाँ पे तो आप DNA फिंगर प्रिंटिंग करते हैं, तो कैसे पता चलेगा कि उसके रियल पेरेंट्स कौन है, बाई DNA फिंगर प्रिंटिंग से हमें यह पता चलेगा स्टूडिंट कि कौन सा पेरेंट रियल है, क्योंकि जो रियल होगा उसे के साथ उसका DNA क्या करेगा, मैच करेगा, यस और नौ, अच्छा मालो कहीं पे कोई ऐस सिबल केस है, कहीं पे मालो चोरी होगे, बहुत बड़ी चोरी होगे, अभी आपको वहां पे देखना है कि हंजी, आपको वहां पे फिंगर प्रिंट्स मेले, अभी आपको यह देखना है कि हंजी, मालो आपकी वहां पे कोई भी सेंपल मिल गया, बलड का मिल गया, स्किन का का मिल गया, हेर का मिल गया, हाना, उससे आप ये पता लगा सकते हूँ, मानलो आपने दस बंदे पकड़े, हाना, अभी suspect तो दस है, दस के दस ही हैं, बढ़ हाँ, आप ऐसे कर सकते हूँ कि DNA मैच करके, आप उसमें से जो भी, यू नो, आपका जो भी culprit होगा, उसको आप पकड़ सकते हूँ, ठीक है, तो civil cases में भी आप जो है, वो DNA finger printing कर सकते हैं, ऐसा नहीं है कि आप सिर्फ और सिर्फ criminal matters में ही DNA finger printing करें, यह सोर नो, यह बात clear हुए आपको, ठीक है जी, तो यह option भी आपका क्या जाता है, गलत जाता है, तो बचा क्या, बचा क्या, 1 & 2, 3 भी गलत होगा, 4 भी गलत होगा, 1 & 2 ही हो यह, इसी है, होकी बच्चा, मूव करते हैं, 3rd question पर, हाँ जी, 3rd question पर, क्याता है, recently the Union Ministry of Commerce and Industry launched, launched, national GIC, GIS-enabled land bank system, which of the following system are correct about this system, correct पुछा है student, अब बताईए आप मेरे को, पहला कहता है, पहला कहता है, the platform is created to provide the database of industrial clusters of South India, कहता है, यह इसलिए बनाया, so that हम South India की जितनी भी industrial है, उनका एक cluster बना सके, उनका हमें database मिल सके, ठीक है जी, फिर दूसरा कहता है, the information available, the information available on the platform includes, includes information about the forest, drainage, raw material, heat map, ठीक है, and multiple layers of connectivity, अच्छा, थर्ड में कहता है, it will help India in achieving its target of 5 trillion US dollar in next 5 year, in 5 year by providing transparent mechanism of land identification and procurement, अब इसका correct option पूछा है आपसे student, ठीक है, तो अभी आप अगर ध्यान दो बच्चे, अगर आप ध्यान से देखो, तो one option पे आओ, क्याता है, the platform is created to provide the database of industrial clusters over South India, सिर्फ South India का ही हमें करेंगे, ऐसा possible इनिया सुडेंट, कि आप इतना बड़ा GIS enabled land bank system बनाओ, और उसमें सिर्फ आप South India की industrial cluster का database collect करो, नहीं ऐसा नहीं हो सकता सुडेंट, तो first option आपका होता है गलत, अगर first option आपका गलत है, तो ये भी गलत, ये नहीं, ये भी गलत, ये भी गलत, तो बचा क्या आपका, बी बचा, two and three, two and three बचा सुडेंट, ठीक है, ये बात clear हो ये आपको, ठीक है जी, so fourth question पे move करते हैं सुडेंट, कहता है, consider the following statement, पहला कहता है, प्रतिक्षा, प्रतिक्षा is the India's first marine ambulance, launched by Kerala government, second option कहता है, प्रतिक्षा कहता है, अपको नहीं लगता है ये दोनों स्टेट्मेंट आपस में contradictory है, प्रिक्षा, ये उस टाइम का न, current affair का question न, ये current affair का question है, मैं कहा रही हूँ, आपसे current affair भर भर के पूछे हैं, ऐसा नहीं था, ये regional current affair, उन्होंने सिर्फ अपने पंजाब सी पूछे, नहीं, अगर कोई regional current affair, किसी और स्टेट का अगर famous है, ठीक है, वहाँ पे वो काफी news मेरा, और वोही current affair national newspapers ने भी cover किया, तब भी उन्होंने उस question को वहाँ पे पूछा, आप देखना, आगे चलके ओडिशा के बारे में question आयो हैं, आंदरा परदेश पे questions आये हैं, वहाँ से आपको idea लगेगा student, कि questions जो हैं, वो काफी अच्छे पूछे गए बाकी state से भी, तो देखिए, तो इसमें पहली statement बिल्कुल सही है, कि marine ambulance चलाने वाला पहला state जो है, वो हमारा केरला government ही है, but not for the sewage of student endangered turtle from poches, actual में जो marine ambulance हमने launch किया है, student वो launch किया student, जो भी sea के अंदर student, जो भी नाव लेके जाते हैं, जो अपनी शिप लेके जाते हैं, कई बार क्या होता है, लोकल मच्छवारे जो होते हैं, student, वो कई बार क्या होता है, अंदर उन पे कोई accident हो जाता है, कोई miss happening हो जाती है, जिसकी वज़े से होता क्या है, students, वहाँ पे काफी ज़्यादा, जब तक वो कोस्ट तक पहुँचते हैं, तब तक क्या होता है, student, उनको कोई medical help नहीं मिलती, इसके लिए केरला गवर्वनेंट ने एक marine, यहाँ पे ambulance चलाई है, जिसका main purpose है, student, कि sea के अंदर, जो भी मचवारे जा रहे हैं, जो भी fishermen's जा रहे हैं, अगर कोई miss happening हो जाती है, तो उनको जल्दी से जल्दी medical aid, उनको सर्व की जाई, ठीक है जी, ओकी जी, ठीक है जी, तो correct option बनेगा, अच्छा, इसमें से इसने incorrect पुछा है बच्चे, इसने incorrect पुछा है, तो incorrect statement है हमारी only two, incorrect पुछा बच्चे, correct नहीं पुछी, पहली statement correct ही है, तो B option हमारा क्या है, यहाँ पे incorrect है, यह बात आपको clear होई, यह सुर्णू, ठीक है जी, ठीक है बच्चे, ठीक है जी, तो question तो हमने काफी कम किये हैं, हाँ, detail form में किये, इसलिए हमारा यहाँ पी, you know, काफी ज्यादा time भी चला गया, but this is the right method student, PYQ करने का यही ऐसा तरीका ही होना चाहिए, हर एक student को इसी अप्रोच के साथ PYQ को हैंडल करना चाहिए, वैसे इसका कोई फाइदा नहीं होता PYQ को, because exam को अगर आपको सही माइने में अगर उसको जानना है, कि exam किस तरीके से पूछा जा रहा है, तो this is much better way to study your, to learn or study your current affairs, ठीके जी, और your PYQ, ओके ओके student, तो इसी के साथ student में यह session over कर रही हूँ, और student हमारा new year 2024 भी हमारे doors पे नॉक कर रहा है student, so wish you very happy new year 2024, happy new year students, right, आप सब के लिए यह साल बहुत, you know, अपके सारे dreams complete हो, is, you know, 2024 के अंदर, आप PCS officer बनो इसी साल, ठीक है, और फिर आप मेरे से मिली यह officer बन की, ठीक है जी, I wish, ठीक है, बहुत अच्छा जाए आपका यह साल, ठीक है जी, all the best students, thank you, thank you so much, have a nice day.